जै माद बगुला मुखी आप शभी भक्तों का शौकत है आज हम बात करेंगे तंत्र मंत्र यंद्र पे मा बगुला मुखी शाधना पे बात करेंगे मा बगुला मुखी एक ऐशी देवी हैं दस महा विद्याओं में जिनका जो धारन करती हैं पीतवस्त्र पीले वस्त्र पीली माला पीलाशन पीली प्रकरति शब कुछ पीत पितांबरी की तरह धारन करती हैं पीले येलो बाब मावगुला मुखी प्रकृति का शरूप हैं मावगुला मुखी दुस्मनों का भेदन और छेदन करनी का एक प्रतीक हैं मा बगुला मुखी कि शादना बहुत ही तिप्र है बहुत ही उग्र है बहुत ही मारण मोहन उचाटन इस्तम्मन शम्मोहन जितनी भी क्रियाये होती है तंत्र मंत्र यंत्र में मा बगुला मुखी उन सब की अधिष्ठा देवी है बगुला मुखी शादना से जातक धन को प्राप्त करता है अच्छे तन को प्राप्त करता है अच्छे मन को प्राप्त करता है तिप्र शिद्धिया प्राप्त करता है रिद्धि शिद्धि प्राप्त करता है बगुला मु श्वाधा श्वाः करता है वो बगुला मुखी मा उश्वे प्रशन्न हो जाती है और उसको श्री हरी और मा लक्ष्मी की गृवा प्राप्त हो जाती है इनका जो बीज मंत्र है हलीम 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 ये भगला मुखी मा का बीज मंत्र है प्रतेक सादक को इसको बीज मंत्र को एक क्योन हजार का जब प्रति दिन करना चाहिए तब इसका लावे मिलता है उत्तर को मुख्षाइड और दिक्षा लेके ग्यान दिक्षा लेके गुरु दिक्षा लेके इसका जब करना चाहिए शोयम कही मंत्र कही पढ़के कही देखके बिल्कुल भी इसका जब नहीं करना चाहिए अन्य था यह हानी करता है आपको नुक्षान करता है आपको पागल बना देगा आपको विचिप्ट बना देगा पागल हो जाओगे मान्सिक संतुलन खोबेट होगे मा बगुला मुखी बहुत इह दयालू देवी हैं सत्रू की जिव्या पेबार करती हैं कि सत्रू की जिव्या पकड़ती हैं कि ऐसे कि मा बगुला मुखी पीत वत्र पसंद पीले फल पसंद है जितनी भी पीली वस्तु है शब माघुला मुख्य को पसंद है धारन करती है माघुला मुख्य को पसंद है श्री कृष्ण राधा श्री कृष्ण राधा श्री कृष्ण राधा श्री कृष्ण राधा ओम नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय शिव और शक्ति के शमस्त रूप है ये प्रकृति समस्त देवी दुवता शिव शक्ति के ही शरूप है ये आप समझ ये शीज को बारे हो शीताराम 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 शीताराम